Hello everyone, Jai Hind. My name is Hamza Hasni and I welcome all of you to your channel Target with Alok. UPSSSC PET 2021 का ये निर्माण बैच जिसमें आज से मैं English स्टार्ट करने जा रहा हूं और English जैसा कि आप जानते हैं एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, एक अहम भूमिका है इसकी। नोटिफिकेशन पढ़ रहा था तो उसमें देखा कि जो Syllabus डिस्कस किया गया है वो एक्चुअली कुछ डिस्कस ही नहीं है, बस सिंपल वे में बता दिया गया है कि ग्रामर आएगी और कंप्रीहेंशन आएगा। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं, बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनको ये नहीं पता कि एक्चुअली इसका जो Syllabus है वो क्या है। तो हमें थरली ये जान लेना चाहिए कि English का इसमें क्या Syllabus है, कैसे हमें प्रिपेयर करना चाहिए और कैसे टारगेट विद Alok आपकी हेल्प कर सकता है इसे प्रिपेयर करने में। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं जानना। बात कर रहे हैं हम Syllabus की, और Syllabus जब जान रहे हैं तो सबसे पहले एक चीज जान लीजिए कि इसमें जो पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा जनरल English. जनरल English से मतलब ये होता है कि इतनी English जो सभी को आनी चाहिए, सभी लिटरेट पीपल को आनी चाहिए, ये एग्जाम का, एग्जामिनर्स का मानना होता है। ठीक है, तो ये एक तरह सा, एक तरह से कह सकते हैं आप कि एक मीटर होता है जजमेंट का कि जनरल English पता है कि नहीं पता है। तो जनरल English की जब भी आप बात करते हैं तो कुछ चीजें बहुत कॉमन आती हैं, जैसे कि बात किया जाए पहले नंबर पर बेसिक वोकैबुलरी की, बेसिक वर्ड्स आपको पता होने चाहिए। ठीक है, बेसिक वर्ड्स जिन्हें आप वोकैबुलरी के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो वोकैबुलरी के नाम से जिन वर्ड्स को आप जानते हैं उनमें कई तरह के वर्ड्स होते हैं। एक तो जनरल यूज के वर्ड्स होते हैं जो आपको आने चाहिए, जैसे कि वर्ब की फॉर्म्स आपको आनी चाहिए, जैसे कि कॉमन नाउन्स आपको आने चाहिए, कॉमन प्रोनाउंस आपको आने चाहिए। ठीक है, तो ये बेसिक वर्ड्स हो जाते हैं, बेसिक वोकैबुलरी हो जाती है। फिर इसी में थोड़ा सा एडवांस्ड लेवल की भी आती है, तो एडवांस्ड लेवल की वोकैबुलरी आपसे पेट जैसे एग्जाम में नहीं पूछी जाती। उसका रीजन ये है कि यहाँ जनरल English है, ठीक है, एडवांस्ड English नहीं है। तो बेसिक वर्ड्स आपको सबसे पहले तैयार करना होगा। अब बेसिक वर्ड्स तैयार करने के क्या तरीके हैं? बेसिक वर्ड्स तैयार करने के ये तरीके हैं कि आप ज्यादा से ज्यादा रीडिंग करिए। जब आप रीडिंग करेंगे तो आपके पास नए नए वर्ड्स आपके सामने आएंगे और जो नए वर्ड्स आपके सामने आ रहे हैं उन्हें आप अंडरलाइन कर लीजिए, अंडरलाइन कर लीजिए, डिक्शनरी पर देख लीजिए, डिक्शनरी में देखने के बाद उन वर्ड्स की मीनिंग आपको पता चल जाएगी और आप फिर उसे जल्दी भूलेंगे नहीं, क्योंकि आपने उसे अपने रीडिंग के टाइम पर देखा है। ठीक है, उसे याद करने की जरूरत पड़े तो उसको याद कर लीजिए, लिख लीजिए पांच दस बार, तो इस तरह से नए नए वर्ड्स आपके तैयार होते जाएंगे। बाकी हम लोग कैसे तैयार कराते हैं, मैं आपको बेसिक लेवल के ट्रांसलेशंस कराऊँगा, जिसमें बेसिक लेवल के वोकैब्स ढेर सारे यूज होंगे और अलग से भी आपको वोकैब्स बताए जाएँगे जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं। तो इस तरह से आप इसे तैयार करेंगे। फिर बात करते हैं सेकेंड थिंग की। तो सेकेंड थिंग आती है इसमें सेंटेंस। सेंटेंस की जब बात करते हैं तो सेंटेंस में कई चीजें आ जाती हैं। सेंटेंस में आपका, अ, जैसे, अ, किस किस तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है सेंटेंस में। सेंटेंस में जंबल वर्ड्स करके, यानी रीअरेंज द वर्ड्स करके पूछ सकता है, ठीक है, रीअरेंज द वर्ड्स, वर्ड्स को अरेंज करके सेंटेंस बनाइए, ऐसे आपसे क्वेश्चन किया जा सकता है। या सेंटेंस में आपके फॉर्मेशन से, फॉर्मेशन यानी सेंटेंस कैसे बनता है, गलत बना दिया है उसको सही करना है, इंप्रूवमेंट, ठीक है, ऐसे करके क्वेश्चन पूछ सकता है। सेंटेंस गलत है उसे सही करिए, इंप्रूव करिए, ठीक। इसमें कितनी तरह के सेंटेंसेस होते हैं, जैसे कि आपसे वो क्वेश्चन कर सकता है ऑप्टेटिव सेंटेंसेस को लेकर, आपसे वो क्वेश्चन कर सकते हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस को लेकर के, या इंपेरेटिव सेंटेंसेस को लेकर के, या इनके अलावा इंट्रोगेटिव या असर्टिव, ठीक है। तो इनमें से किसी से भी क्वेश्चंस किए जा सकते हैं। और जो लोग बेसिक ग्रामर में थोड़ा बहुत जानते हैं वो ये जानते होंगे कि ये जो फॉर्मेशन है ये तो आप अलग से सीखते हो और बहुत जल्दी सीख लेते हैं, छोटे-छोटे होते हैं। लेकिन जब इंट्रोगेटिव या असर्टिव का फॉर्मेशन सीखने की बात आती है तो आपको एक और टॉपिक पढ़ने को मिलता है जिसे हम कहते हैं टेंस, ठीक है। तो सेंटेंस के अंदर ही आप देखेंगे कि हमें ये सारे सेंटेंसेस तो पढ़ने ही पढ़ने हैं, साथ ही साथ हमें फिर आगे चल करके टेंस भी पढ़ना है। तो ये मैं डिटेल में बता रहा हूँ, डिटेल्ड Syllabus मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ कि क्या-क्या हमें पढ़ना होता है। तो बेसिक वो क्या हो गया, फिर सेंटेंस में रीअरेंजमेंट से आ सकता है, फॉर्मेशन दे करके इंप्रूवमेंट से में से आ सकता है, फॉर्मेशन में आपसे इनमें से कुछ भी पूछा जा सकता है, टेंस का भी क्वेश्चन रिलेटेड होता है, ठीक है। कई बार जब आप टेंस पढ़ते हैं तो टेंस में आपको बताया जाता है कि कौन से टेंस में वर्ब की कौन सी फॉर्म यूज करिए, तो वर्ब की फॉर्म से भी क्वेश्चंस आते हैं, वो भी टेंस के अंडर में ही माने जाते हैं। और जो वर्ब की फॉर्म से क्वेश्चंस आ जाते हैं वो कई बार फिल इन द ब्लैंक्स दे करके पूछ सकते हैं, फिल इन द ब्लैंक करके पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आपका सेंटेंस से इतनी तरह से क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं। क्या रीअरेंजमेंट ऑफ वर्ड्स दे करके, इंप्रूवमेंट ऑफ सेंटेंसेस दे करके, इंप्रूवमेंट की जगह स्पॉटिंग एरर करके कि सेंटेंस दे दिया उसमें कहीं एरर है, एरर फाइंड आउट करिए, या टेंस जब आप पढ़ रहे हैं तो फिल इन द ब्लैंक्स में वर्ब की फॉर्म से, अ, दिया जा सकता है क्वेश्चन। ठीक, तो ये एक बेसिक स्ट्रक्चर बताया, अभी आगे और भी है, लेकिन एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करना है। इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये है कि UPSSSSC PET 2021 के लिए हमारा निर्माण बैच, इसके लिए सबसे पहली बात तो बता दूँ कि ये जो वीडियो है इसके डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम का लिंक दिया है, वो लिंक वो सबके लिए फ्री है। आप सभी लोग सबसे पहले तो हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाइए, ठीक है। जो भी पीईटी में इंटरेस्टेड हैं वो टेलीग्राम से जुड़ जाइए, लिंक पर क्लिक करिए, टेलीग्राम से जुड़ जाएँगे। इसके बाद आप में से जो भी इसकी तैयारी करना चाहते हैं वो हमारी ऑनलाइन क्लासेस UPSSSSC PET की ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं टारगेट विद Alok में। और इसकी विशेषताएँ हैं कुछ, कुछ हम एडिशनल चीजें दे रहे हैं जिसको हम यहाँ पर शेयर कर सकते हैं आपके साथ कि एवरी डे 6 आवर्स की क्लासेस हैं, 6 आवर्स एवरी डे आपको मिलेगा, मिलेगी क्लासेस, ठीक है, online classes. Hand written notes provide किया जाएगा, पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड किया जाएगा, लाइव डाउट सेशन होगा, आप टीचर से कमेंट में बात कर सकते हैं, अपने डाउट्स उनके सामने रख सकते हैं और टीचर आपके डाउट्स का, अ, जो भी सोल्यूशन होगा वो आपके सामने रखेंगे। चैप्टर वाइज प्रैक्टिस, हर एक चैप्टर की बढ़िया प्रैक्टिस होगी ताकि आपको एग्जाम टाइम पर किसी भी तरह का कंफ्यूजन ना रह जाए, किसी भी तरह का क्वेश्चन आप देख करके घबराए ना, हर तरह का क्वेश्चन आपको बता दिया जाएगा, करवा दिया जाएगा, ठीक है। तो ये एक आपका जनरल फॉर्मेट बताया गया कि क्लासेस में ये ये खासियत होंगी। इनके अलावा और भी खासियत ये होती है कि जब आप बैठ करके कहीं किसी क्लास में ऑफलाइन क्लास, जो जनरल क्लासरूम प्रोग्राम्स होते हैं, वो जब आप कर रहे होते हैं तो क्या होता है कि जैसे टीचर्स पढ़ा रहे हैं और वो पढ़ा रहे हैं, मान लीजिए सपोज एक दो मिनट के लिए आपका ध्यान कहीं और चला गया, उनकी बताई हुई कोई एक बात आप मिस कर गए, तो आप जल्दी से क्लास में नहीं पूछ पाते हैं, या अगर पूछ भी लेते हैं तो मान लीजिए फिर दोबारा नहीं समझ में आया तो दोबारा नहीं पूछ सकते। इसके अलावा कोई जरूरी काम आ गया, कोई इमरजेंसी आ गई, तो आप का वो लेक्चर मिस हो जाता है, टीचर दोबारा उस टॉपिक को नहीं पढ़ाते। पर ऑनलाइन क्लास की सबसे बड़ी विशेषता यही होती है कि आपके पास लेक्चर्स होते हैं, अगर कभी आप क्लास मिस कर भी जाते हैं किसी वजह से तो आप बाद में क्लास देख सकते हैं, आपका नुकसान नहीं होगा। आप किसी पॉइंट को नहीं गेन कर पा रहे हैं एक बार में, तो आप उस पॉइंट को दो बार, तीन बार, चार बार देख सकते हैं, आपके पास ये बहुत बड़ा बेनिफिट होता है। ठीक है, तो ऑनलाइन क्लास की सबसे बड़ी खासियत ये है। फिर ये सारी चीजें तो हम दे ही रहे हैं। अच्छा, ऑनलाइन क्लासेस के लिए अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो बहुत सिंपल सा काम है, आपको WhatsApp खोलना है, WhatsApp पर लिखना है Entry PET 2021 और इस नंबर पर सेंड करना है। तो नंबर आप पहले सेव कर लीजिएगा, आप जानते हैं WhatsApp कैसे चलता है। तो eight seven three six zero nine double three one seven, eight seven three six zero nine double three one seven, ये हमारा WhatsApp नंबर है। Entry PET 2021 ये टाइप करके आपको भेजना है इस नंबर पे और सारी डिटेल बैच की आपको मिल जाएगी। इसके बाद भी कोई कंफ्यूजन है, मेरे इतने बताने के बाद भी अगर कोई कंफ्यूजन और आप कुछ जानना चाहते हैं तो ये सारे हमारे नंबर्स हैं <clears throat> जिन पर आप सुबह 10 से शाम 7 के बीच, सुबह 10 से शाम 7 के बीच किसी भी समय फोन कर सकते हैं और फोन करके जो आपके डाउट्स हैं, क्वेरीज हैं, वो आप यहां पर सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो ये नंबर्स हैं, आप देख सकते हैं। आप इस, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या नंबर्स लिख लीजिएगा, मैं इसीलिए आपको समय दे रहा हूं। ठीक, तो इन नंबर्स पर फोन करके आप जान सकते हैं। वापस आते हैं हम टॉपिक की तरफ जो मैं बता रहा था। मैं डिटेल्ड Syllabus डिस्कस कर रहा था जो कि नहीं मिला है आपको। तो टेंस तक मैं पहुंच गया था कि टेंस आपको पढ़ना है। अच्छा, बहुत से लोग कह रहे हैं सर इसमें तो सिर्फ ग्रामर लिखा है, आप इतना सब कुछ कैसे बता रहे हैं? तो ये सब ग्रामर का पार्ट है। आप सबसे ज्यादा वहां फंसते हैं जब आपसे कह दिया जाए ग्रामर पूछी जाएगी एग्जाम में, क्योंकि ग्रामर में फिर कुछ भी छूटता नहीं है, सब कुछ आ जाता है। ठीक है, तो टेंस तक मैंने डिस्कस किया। इसके बाद आपसे नेक्स्ट जो पूछा जा सकता है, नेक्स्ट जो पूछा जा सकता है या पूछा जाता है, पूछा जाएगा, मैं ये कह सकता हूं, वो है वॉइस। वॉइस क्या है भाई? Active and passive voice, active and passive voice. ठीक है, तो जब भी कभी आप सेंटेंस के फॉर्मेशन की बात करते हैं तो सेंटेंस के फॉर्मेशन में आप सेंटेंस के काइंड्स जरूर पढ़ेंगे, जनरल सेंटेंस के फॉर्मेशन जरूर पढ़ेंगे, टेंस जरूर पढ़ेंगे, एक्टिव पैसिव वॉइस भी जरूर पढ़ेंगे।
नहीं पढ़ेंगे तो आपके सेंटेंस फॉर्मेशंस अधूरे हैं, क्योंकि बहुत सारे सेंटेंसेस ऐसे होते हैं जो पैसिव वॉइस में ही होते हैं और वर्ब की फॉर्म से कई बार क्वेश्चंस पूछा जाता है जो पैसिव वॉइस से ही पूछ लिया जाता है, तो वो पढ़ना बेहद जरूरी है, एक्टिव एंड पैसिव वॉइस। फिर नेक्स्ट हमारा आता है नरेशन। नेक्स्ट है नरेशन। नरेशन क्या है? जिसे आप डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीच भी कहते हैं। तो direct and direct and indirect speech भी सेंटेंस के फॉर्मेशन के लिए बहुत जरूरी है। अगर आपने डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीच नहीं पढ़ा हुआ है तो भी आप सेंटेंस का फॉर्मेशन कंप्लीटली नहीं कर सकते। You will face a lot of problems, a lot of trouble, right? तो यहाँ तक तो बेसिक ग्रामर हो गई कि इतना पढ़ना ही पढ़ना है, इसके अलावा इतना पढ़ने के अलावा काम बन नहीं सकता। फिर मैं आपको बता दूँ कि इतना जब आप पढ़ लेंगे तो फिर आपके पास अगला जो टॉपिक आएगा वो काफी बढ़िया टॉपिक है, जिसे बढ़िया तो खैर सभी है, लेकिन अगला टॉपिक जो है वो शुरू में देखने में बड़ा आसान लगता है, पर जब जब आप उसमें उतरते हैं ना, उसके गहराई में जब आप उसको थरली पढ़ते हैं, तब आप देखते हैं कि वो काफी ब्रॉड टॉपिक है और उसमें बहुत कुछ पढ़ना पड़ता है। अगर एक प्लान्ड स्टडी ना हो तो आप उसमें काफी हद तक खो सकते हैं, राइट? तो टॉपिक क्या है? पार्ट्स ऑफ स्पीच, ठीक है। पार्ट्स ऑफ स्पीच एक ऐसा टॉपिक है जो यूजुअली लोग समझते हैं बस नाउन प्रोनाउन की डेफिनेशन आ गई, मुझे पार्ट्स ऑफ स्पीच आ गया, जबकि पार्ट्स ऑफ स्पीच तो बहुत ही बड़ा टॉपिक है, बहुत ब्रॉड टॉपिक है। अगर इस पर, इस पर कोई अच्छे से रिसर्च करना चाहे तो दो तीन साल तक वो सिर्फ पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ सकता है, इतना ज्यादा बड़ा टॉपिक है ये, ठीक है। पर ऑब्वियसली हमें रिसर्च नहीं करना है, हमें सिर्फ उतना पढ़ना है जितना हमारे एग्जाम में आ सकता है या आएगा, ठीक। तो उतना ही हम देखेंगे। पार्ट्स ऑफ स्पीच के अंदर क्या-क्या आता है ये आपको पता है। पार्ट्स ऑफ स्पीच के अंदर आपको नाउन पढ़ना पड़ेगा, प्रोनाउन पढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना, एडजेक्टिव, वर्ब, एडवर्ब, कंजंक्शन, इंटरजेक्शन। इंटरजेक्शन में बहुत ज्यादा पढ़ने वाली चीजें नहीं होती हैं, पर आप फिर भी देख लेंगे। मैंने इंटरजेक्शन को इंजेक्शन लिख दिया, let me correct it. Interjection, preposition. बहुत सारे एक्सपर्ट्स का मानना है कि इतने ही होते हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच, लेकिन बहुत सारे एक्सपर्ट्स का मानना है कि नहीं, आर्टिकल भी पार्ट्स ऑफ स्पीच में ही आता है। और मेरा भी मानना है कि बिल्कुल पार्ट्स ऑफ स्पीच में ही रखेंगे, क्योंकि सेंटेंस का ही तो हिस्सा होता है ना ये सब, तो जो भी सेंटेंस का हिस्सा है वो पार्ट्स ऑफ स्पीच है। तो ये आपका एक मैंने डिटेल्ड Syllabus बताया जिससे कि आप अपनी तैयारी में इतना समझ पाए कि ये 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 पढ़ना है, इतना तो कम से कम पढ़ना ही पड़ेगा। जब इतना पढ़ेंगे तब जाकर के आप ये कह सकते हैं कि हाँ आपने एक थरो स्टडी किया है। अच्छा, ये सिर्फ पढ़ना ही काफी नहीं है, आपको ये भी पता होना चाहिए कि इनसे किस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं और आप उन क्वेश्चंस को, ये तो एक जनरल फॉर्मेट तो पता है कि इंप्रूवमेंट ऑफ सेंटेंसेस करके क्वेश्चन आ सकता है, ये भी पता है कि फिल इन द ब्लैंक से क्वेश्चन आ सकता है, ये भी पता है कि, अ, इंप्रूवमेंट के बाद स्पॉटिंग एरर से क्वेश्चन आ सकता है, ये सारी चीजें पता है, लेकिन ये नहीं पता है कि वो क्वेश्चन कैसा होगा। तो वो कैसा होगा ये भी आप आगे डिटेल्ड स्टडी में पढ़ेंगे, हर एक टॉपिक को पढ़ाकर क्वेश्चन बताया जाएगा। अब इतना तो ग्रामर का पार्ट हो गया। फिर नेक्स्ट पार्ट आपसे जो कहता है वो कहता है कि कंप्रीहेंशन भी पूछेंगे। क्या पूछेंगे भाई? कंप्रीहेंशन। अब ये कंप्रीहेंशन क्या चीज है, इसको अच्छे से समझें। कंप्रीहेंशन वर्ड बनता है कंप्रीहेंड से। कंप्रीहेंड का मतलब होता है किसी लिखे हुए टेक्स्ट को समझना, यानी कुछ आपको लिखित में दिया गया और आप उसको रीड करके समझ रहे हैं तो आप उसे कंप्रीहेंड कर रहे हैं। तो जैसे मैंने ये सारी चीजें लिखी, मान लीजिए ये तो मैंने वर्ड्स लिखे, कोई डेफिनेशन मैंने लिखी, कोई एक पैराग्राफ मैंने लिखा या कोई स्टोरी मैंने आपको दिखाई, आपने उसे रीड किया, रीड करने के बाद आपने उसे समझ लिया, तो आपने उसे क्या किया, आपने उसे कंप्रीहेंड किया। तो कंप्रीहेंड करना मतलब लिखित चीज को समझना। तो कंप्रीहेंशन में क्या करते हैं कि आपको एक अनसीन पैसेज देते हैं। अनसीन पैसेज मतलब आपने पहले शायद उस पैसेज को कहीं नहीं देखा होगा। कई बार अनसीन पैसेजेस में न्यूज़पेपर की कुछ आर्टिकल्स दे देते हैं तो अगर आ, कोई न्यूज़पेपर रेगुलर बेसिस पर पढ़ रहा है तो उसने हो सकता है देखा हो, या कई बार किसी फेमस स्टोरी से जो कि किसी मान लीजिए क्लास नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ या इन सारे क्लासेस के Syllabus में नहीं होती है, इनकी बुक्स में नहीं होती है, बाहर से कहीं से कोई फेमस स्टोरी का कोई पार्ट ले लिया जाता है अनसीन पैसेज में। या कई बार ऐसा भी होता है कि किसी बुक से भी ले लिया जाता है, तो कई बार ये हो सकता है, ये पॉसिबिलिटी है कि वो बहुत जिसकी पढ़ने की आदत है उसने कहीं ना कहीं उस पैसेज को पहले से देखा हो, ये पॉसिबिलिटी होती है, ठीक है। लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम ये मोस्ट ऑफ द टाइम्स ये अनसीन ही होता है, मतलब किसी ने देखा नहीं होता है, ऐसा पैसेज होता है, ठीक। तो कंप्रीहेंशन में एक अनसीन पैसेज दे दिया जाता है, आपसे कहा जाता है उसको रीड करिए, पढ़िए और नीचे जो क्वेश्चंस दिए गए हैं उनको आंसर करिए। तो जो क्वेश्चन होते हैं उससे एग्जामिनर ये जज करना चाहते हैं कि आपने पैसेज को कितना समझा। अब अगर मैं सिर्फ कंप्रीहेंशन को सॉल्व करने की बात करूं तो आप देखिए बहुत सारे लोग अलग-अलग ट्रिक्स बताते हैं। कोई कहता है कि भाई पहले क्वेश्चन पढ़िए और फिर उसके बाद पैसेज में से उसके आंसर ढूंढिए। कोई कहता है कि पहले पैसेज पढ़िए और फिर आप क्वेश्चन देखिए तो आपके लिए आंसर देना आसान हो जाएगा, है ना। मेरा मानना यह है कि आप ये सारी चीजें टाइम के अकॉर्डिंग करेंगे। आप एग्जाम दे रहे हैं, मान लीजिए आपके पास बहुत कम टाइम बचा है, पांच ही मिनट बचे हैं और कंप्रीहेंशन करना है, तो ऐसे में आप ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं कि आप पहले क्वेश्चन देख लीजिए और एक एक क्वेश्चन देख के उसका आंसर कंप्रीहेंशन में सर्च करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि आपके पास टाइम कम है। लेकिन अगर आपके पास ठीक-ठाक टाइम है तो बेटर वे ये होता है कि पहले पैसेज को एक बार पढ़ लीजिए, स्कैन कर लीजिए। हो सकता है पहली बार में पूरा पैसेज ना समझ में आए, लेकिन उसका एक मेन आइडिया आपको मिल जाए, थीम मिल जाए, ऐसे आप पैसेज को पढ़ लीजिए और फिर क्वेश्चन देख के उसके आंसर को पैसेज से सर्च कीजिए। कई बार ऐसा होता है कि पैसेज में आंसर आपको एकदम सामने मिल जाता है वर्ड फॉर वर्ड, लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि क्वेश्चन दूसरे वर्ड्स में पूछा गया है, पैसेज में उसका आंसर दूसरे वर्ड्स में है, तो वो हमें समझना पड़ता है। इन सभी चीजों के लिए अगर मैं बताऊं कि कैसे पैसेज आपके लिए आसान हो सकता है, तो ये सारे फॉर्मूला तो अपनी जगह पर हैं, पर रेगुलर प्रैक्टिस ही एक ऐसी चीज है जो आपको पैसेज में महारत हासिल करा सकती है। पैसेज करने के लिए कोई रूल नहीं है। अगर आपसे कोई कहता है कि पैसेजेस के लिए ये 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 रूल्स फॉलो करिए, तो वो सिर्फ आपके सेटिस्फैक्शन के लिए कह रहा है। वो सिर्फ इसलिए कह रहा है क्योंकि ये तो ढूँढने निकला है रूल्स, बता दो चार पाँच क्या करना है, खुश हो जाएगा। नहीं, अगर मैं अपना 15 इयर्स के टीचिंग एक्सपीरियंस को अगर मैं देखता हूँ, मैं उसमें पैसेजेस सॉल्व करने की बात करता हूँ, मैंने बहुत सारी बुक्स पढ़ी, बहुत सारे लोगों को देखा, सुना, बहुत सारे लोगों से समझा, बहुत कुछ देखा है। एट लास्ट कंक्लूजन यही निकलता है कि पैसेज सॉल्व करने की वास्तव में ना तो कोई ट्रिक है और ना ही कोई रूल्स है। सिर्फ एक रूल है जिसे आपने अपना लिया तो पैसेज में आप महारत हासिल कर सकते हैं। और वो एक रूल क्या है? वो एक रूल ये है कि जितना ज्यादा हो सके उतनी ज्यादा रीडिंग करना है आपको, जितना रीड कर सकें। और रीड करने के लिए क्या रीड करना है? अब जैसे अगर आप पीईटी के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप देख लीजिए नाइन टेंथ की बुक्स, इलेवन ट्वेल्थ की बुक्स जो भी हैं आपके पास, हर एक बोर्ड की बुक्स आप ले सकते हैं, जो भी जिस भी बोर्ड की बुक आपके पास अवेलेबल है उसको आप रीड करिए। आप रीड करते जाइए, उसमें से वर्ड्स निकालते जाइए, वर्ड्स भी तैयार होते जाएँगे, कंप्रीहेंशन भी तैयार होता जाएगा। ठीक है, बाकी आपको पीडीएफ में हम लोग भी देंगे, मैं खुद आपको कुछ पैसेजेस दूँगा जो कि आपके लेवल के होंगे और उन पैसेजेस को आप रीड करके, ये आपका पर डे काम होगा। पर डे का एक होमवर्क बना लीजिए कि एक पैसेज, मैक्सिमम एक पैसेज करने में आपको 10 मिनट, 12 मिनट, बहुत ज्यादा लगा तो 15 मिनट, इससे ज्यादा नहीं लग सकता। तो एक एक पैसेज आपको पर डे करना है, ये आपको हैबिट बनाना होगा, एक पैसेज पर डे सॉल्व। तो मैं क्या करूँगा कि जो भी मेरे स्टूडेंट्स, जो भी, आ, बैच में एडमिशन लेंगे स्टूडेंट्स, उनको मैं सबसे पहले कुछ पैसेजेस स्टार्टिंग में अगर मैं 10 भी भिजवा देता हूँ तो वो 10 दिन का तो कोटा उनका हो जाएगा, फिर मैं बाद में और भिजवा दूँगा, ऐसे ऐसे करके ऑलमोस्ट 50 पैसेजेस मैं भिजवाऊँगा। तो वो 50 पैसेजेस जो मैं भिजवाऊँगा उसको आप सॉल्व करिए, ठीक है, एवरीडे। कुछ पैसेजेस मैं भी सॉल्व कराऊँगा, ऑब्वियसली I will help you कि कैसे होता है, ठीक है। तो ये आपका डिटेल्ड Syllabus हो गया, कंप्लीट Syllabus. अब बात ये करते हैं कि तैयारी कैसे करना है। तैयारी कैसे करना है, मैंने कुछ तो बेसिक चीजें बताई दी हैं, जैसे मैंने कहा कि रीडिंग को हैबिट बना लीजिए, जितना रीड कर सकते हैं उतना रीड करते रहिए। तो एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात ये हो गई कि अगर मुझे पढ़ाना है तो मैं शुरुआत कहाँ से करता हूँ, कैसे मैं बताऊँगा आपको, कैसे समझाऊँगा कि कैसे आप तैयारी करिए। मैं ये कहता हूँ कि जब आप किसी भी चीज की तैयारी करिए ना, तो उसको सबसे पहले समझिए, उसका नेचर समझिए, ठीक है। आप अगर English की तैयारी कर रहे हैं तो English कैसा सब्जेक्ट है, क्या उसमें करना पड़ता है, इस नेचर को आप पहले समझिए, ठीक। तो जैसा कि हम जानते हैं कि English एक लैंग्वेज है, English एक भाषा है। क्या है? लैंग्वेज, भाषा। जैसे दुनिया की दूसरी बहुत सारी भाषाएँ हैं, हिंदी है, संस्कृत है, चाइनीज है, जापानीज है, ग्रीक है, फ्रेंच है, वैसे English भी एक भाषा है, एक लैंग्वेज है। जब English एक लैंग्वेज हुई तो इसका मतलब यह है कि English को जानने से पहले हमें लैंग्वेज को जानना पड़ेगा कि ये लैंग्वेज क्या चीज होती है। अगर आपसे कोई पूछता है what is a language, language क्या है, तो आप लैंग्वेज की डेफिनेशन क्या दे सकते हैं? आप लैंग्वेज की एक सिंपल सी डेफिनेशन देंगे, आप कहेंगे a medium of exchanging ideas, या आप कह सकते हैं कि language is a medium of exchanging ideas. तो लैंग्वेज की डेफिनेशन बहुत साधारण सी है कि आइडियाज यानी विचार, विचारों के आदान प्रदान का माध्यम है भाषा। विचारों के आदान प्रदान का माध्यम है भाषा। यानी आपके मन में कोई विचार है, मेरे मन में कोई विचार है, हम लोग एक दूसरे से शेयर करना चाहते हैं, तो हम किसे माध्यम बनाएँगे? भाषा को। आप देखिए, मैं इतनी देर से कई सारे विचार आपसे बांट ही तो रहा हूँ ना। मैं यहाँ पर जब से आया हूँ, मैं कुछ ना कुछ आपको अपने माइंड की बात, अपने आइडियाज, अपने विचार कुछ ना कुछ मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, और उसके लिए मैं क्या यूज कर रहा हूँ? लैंग्वेज यूज कर रहा हूँ, ठीक है। तो आसान है, भाषा विचारों के आदान प्रदान का माध्यम है। और मेनली ये जो होती है ये दो तरह की होती है, दो तरह की भाषाएँ होती हैं। एक होती है वर्बल और दूसरी होती है non verbal. Verbal non verbal reasoning भी आपने पढ़ी हो शायद या सुना हो। वर्बल वो होता है जिसमें वर्ड्स का यूज होता है, शब्दों का, और नॉन वर्बल वो होता है जिसमें चिन्हों का, साइंस या पिक्स का, फ़ोटोज़ का, या जेस्चर का, हाथ पैर के हाव भाव, ठीक है, एटसेट्रा, इनका यूज़ होता हो, ठीक। यानी वर्ड्स का यूज़ होगा तो वो वर्बल लैंग्वेज है, और साइंस, पिक्स, जेस्चर एटसेट्रा का यूज़ होगा तो वो नॉन वर्बल लैंग्वेज है, ठीक है। वर्बल में भी दो होती हैं, एक होती है ओरल यानी मौखिक, और दूसरी होती है रिटन यानी लिखित। ओरल ऑब्वियसली जो आप बोलते हैं वो ओरल है, और रिटन जो आप लिखते हैं, ठीक है। तो आप अभी देख रहे हैं कि मैंने आपसे वर्बल नॉन वर्बल दोनों लैंग्वेजेस यूज की। वर्बल में मैं वर्ड्स लिख रहा हूं, लिख भी रहा हूं, बोल भी रहा हूं, और नॉन वर्बल में आप देखिए मैं साइंस बना रहा हूं ना, एरो बना रहा हूं, ब्रैकेट बना रहा हूं, ठीक है। जैसे आपने कहीं मान लीजिए बोर्ड देखा, बोर्ड पर लिखा है नो स्मोकिंग, तो ये क्या है, ये वर्बल लैंग्वेज में बोर्ड लगा है क्योंकि इसमें वर्ड्स लिखे हैं। लेकिन अगर आपने कहीं बोर्ड देखा उसमें कुछ लिखा नहीं है, बस बना हुआ है। क्या बना हुआ है, एक सिगरेट मान लीजिए बनी हुई है, और सिगरेट बनी हुई है, उसमें से धुआँ उड़ाते हुए दिखाया गया है और उस पर से कट लगा दिया गया, ठीक। तो वो क्या हो गया, वो नॉन वर्बल लैंग्वेज में बोर्ड हो गया, ठीक है। तो लैंग्वेज हमें समझ में आ गई कि विचारों के आदान प्रदान का माध्यम लैंग्वेज है। वर्बल नॉन वर्बल दो तरह की लैंग्वेजेस होती हैं। वर्बल में वर्ड्स का यूज होता है, नॉन वर्बल में साइन, पिक्स, जेस्चर आदि का यूज होता है। वर्बल दो तरह की, ओरल, रिटन, नॉन वर्बल एक ही तरह की होती है। तो ये समझ में आ गया। अब ये समझ में आया तो ऑब्वियसली ये भी समझ में आ गया कि सभी भाषाएँ विचारों के आदान प्रदान का माध्यम है, उसी में से एक भाषा English है, ठीक। अब जब हमें ये बात समझ में आई कि विचारों के आदान प्रदान का माध्यम है भाषा, तो अगर हम रिटन लैंग्वेज में देखें या ओरल में भी देखें, इन शॉर्ट कह लें अगर वर्बल लैंग्वेज में देखें जिनमें शब्दों का यूज होता है, वर्बल लैंग्वेज में विचार कब शेयर होते हैं? जब आप एक कंप्लीट सेंटेंस बोलते हैं। मान लीजिए अगर मैं यहाँ आता और मैं सिर्फ इतना कहता PET English exam preparation thoroughly, कुछ समझ में आता मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? नहीं, मैं वर्ड्स तो यूज कर रहा हूँ लेकिन फिर भी नहीं समझ में आ रहा है क्या कहना चाह रहा हूँ, आइडिया नहीं मिल पा रहा है आपको। आइडिया आपको तभी मिलेगा जब मैं एक कंप्लीट सेंटेंस बोलूँगा, ठीक है। जैसे अगर मैंने कहा कि पीईटी एग्जाम की तैयारी थरली करने के लिए आप target with Alok channel join करें, ठीक। तो अब जब मैंने ये कंप्लीट सेंटेंस बोला तो मेरा एक कंप्लीट आइडिया आपको मिल गया, राइट। तो ऐसे होता है, ठीक है। तो लैंग्वेज किससे बनती है? ऑब्वियसली अगर हम देखें जो हम पढ़ने जा रहे हैं उसमें लैंग्वेज बनेगी सेंटेंस से। इसका मतलब अगर हमें English लैंग्वेज को सीखना है तो हमें पहले सेंटेंस सीखना होगा। अच्छा, एक और बात बता दूं, लैंग्वेज की स्टडी को ही हम ग्रामर कहते हैं। बहुत से लोग सोचते हैं ग्रामर और लैंग्वेज एक ही चीज है, जबकि ग्रामर क्या है? लैंग्वेज की स्टडी है, स्टडी ऑफ लैंग्वेज, ठीक। खैर, तो लैंग्वेज बनी सेंटेंस से, इसका मतलब हमें पहले सेंटेंस सीखना होगा। सेंटेंस सीखना होगा तो सेंटेंस की डेफिनेशन देखना जरूरी है। सेंटेंस की डेफिनेशंस आपको बहुत सारी मिल जाएंगी। मैं भी एक सिंपल ही डेफिनेशन दूंगा, लेकिन कुछ चीजें ऐड करूंगा। एक कॉमन डेफिनेशन चलती है कि sentence is a group of words which makes a complete sense. मैं यहां पर एक छोटा सा बदलाव करता हूं और मैं लिखता हूं sentence is a group of grammatically arranged words. मतलब सिर्फ दो वर्ड्स मैं ऐड करता हूं, grammatically arranged, a group of grammatically arranged words which makes a complete sense. क्या मतलब हुआ? सीधा सा मतलब है कि भाषा व्याकरण के अनुसार, ग्रामर के अनुसार अरेंज्ड यानी क्रमबद्ध, यानी हर एक शब्द की एक जगह होगी और हर एक शब्द को उसकी अपनी जगह पर होना चाहिए। तो व्याकरण के अनुसार अपनी अपनी जगह पर रखे गए शब्दों का समूह जो पूरा भाव दे कहलाता है सेंटेंस। तो देखा जाए तो ये डेफिनेशन भी एक सेंटेंस ही है ना, क्योंकि इसमें भी तो कई सारे वर्ड्स हैं और वो सारे वर्ड्स अपनी अपनी जगह पर हैं व्याकरण के अनुसार, और वो सब मिलकर एक भाव दे रहे हैं कि व्याकरण के अनुसार क्रमबद्ध शब्दों का समूह वाक्य कहलाता है, जो पूरा भाव दे वाक्य कहलाता है, है ना। आपने लिखा वी लव आवर कंट्री, तो जब आपने लिखा वी लव आवर कंट्री, तो आप देख सकते हैं we have 1 2 3 4 words, चार वर्ड्स हैं हमारे पास और चारों वर्ड्स की अपनी अपनी जगह है। हर वर्ड अपनी जगह पर रखा हुआ है, सब मिलकर एक सेंस दे रहे हैं, इसका मतलब ये सेंटेंस है। अगर हमने इनकी जगह बदली और हमने लिख दिया आर, फिर हमने लिख दिया वी, फिर हमने लिख दिया लव, फिर हमने लिखा कंट्री, तो क्या ये सेंटेंस होगा? बिल्कुल भी नहीं, तब ये सेंटेंस नहीं हो सकता। वर्ड सारे वही हैं लेकिन ग्रामर के अकॉर्डिंग सही जगह पर नहीं है, इसलिए ये सेंटेंस नहीं है, राइट। तो ये हमें समझना है कि व्याकरण के अनुसार क्रमबद्ध शब्दों का समूह ही क्या कहलाता है? वाक्य कहलाता है, राइट। तो सेंटेंस की डेफिनेशन देख लिया। अब हम वापस आते हैं वहीं पर जहाँ से हम चले थे। तो ये तो समझ में आ गया कि English एक भाषा और भाषा सेंटेंस से बनती है, और सेंटेंस किससे बनते हैं? क्योंकि सेंटेंस शब्दों का समूह है, इसलिए सेंटेंस बनते हैं शब्दों से, वर्ड्स से। और वर्ड्स अगर लिखित में देखे जाएँ तो वर्ड्स किससे बनते हैं? वर्ड्स बनते हैं लेटर्स से, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक बात और बताऊँ आपको, कई बार ऐसा होता है कि वर्ड्स डायरेक्ट सेंटेंसेस नहीं बनाते हैं, वर्ड्स कई बार क्लॉजेस बनाते हैं जो क्लॉजेस सेंटेंस के हिस्से होते हैं। कई बार वर्ड्स फ्रेजेस बनाते हैं जो फ्रेजेस सेंटेंस के हिस्से होते हैं, ठीक है। तो जब हमने सेंटेंस की डेफिनेशन जान ली तो हमें फ्रेजेस और क्लॉजेस की भी डेफिनेशन पता होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि आगे हम इनके बारे में भी बात करने वाले हैं, तो इनकी भी डेफिनेशन जान लेते हैं। तो पहले मैं फ्रेज की डेफिनेशन बता देता हूँ। फ्रेज क्या है? देखिए, अभी आपने सेंटेंस की डेफिनेशन पढ़ा कि sentence is a group of words या group of grammatically arranged words which makes a complete sense. Phrase और सेंटेंस की डेफिनेशन में सिर्फ इतना सा अंतर है कि फ्रेज भी ग्रामेटिकली अरेंज वर्ड्स का ग्रुप है, लेकिन सेंटेंस कंप्लीट सेंस देगा, फ्रेज इनकम्प्लीट सेंस देगा, ठीक है। तो आप कह सकते हैं कि a group of words which makes a sense, जो एक सेंस तो देता है but not a कंप्लीट सेंस, लेकिन पूरा सेंस नहीं देता है। जैसे कि मान लीजिए मैंने आपसे कहा मेज पर, तो आप पूछेंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूं, क्या मेज पर? कंप्लीट सेंस नहीं मिल रहा है ना। लेकिन अगर आपने मुझसे पूछा सर मेरा बैग कहां है, तब मैंने कहा मेज पर, तो आपको सेंस मिल गया। तो सेंस तो मिला लेकिन कंप्लीट सेंस नहीं मिला। कंप्लीट सेंस आपको तब मिलता जब मैं आपसे कहता तुम्हारा बस्ता मेज पर है, और वो तो सेंटेंस बन जाता ना। अगर मैं कहता तुम्हारा बस्ता मेज पर है तो वो सेंटेंस हो जाता, लेकिन अगर मैंने केवल मेज पर बोल दिया तो वो फ्रेज हो गया। ठीक है, तो ऐसे याद रखिएगा। फ्रेज को भी आप आगे और भी डिटेल में पढ़ेंगे, अभी जनरली आप याद रख दिए, रख लीजिए इस तरह से। जैसे मैंने कह दिया on the table, behind him, उसके पीछे, है ना, तो ये सब मान लीजिए फ्रेज है, एटसेट्रा। फिर क्लॉज की डेफिनेशन हम देख लें क्या होती है। देखा जाए तो क्लॉज अलग से पढ़ने वाली कोई चीज है ही नहीं। क्यों? समझिए। क्लॉज होता है a small sentence in a large sentence. किसी छोटे सेंटेंस में कोई बड़ा सेंटेंस होती है क्लॉज। ठीक, अब जैसे कि आपने लिखा, जैसे मैं कह रहा हूं I am here, मैं यहां हूं, तो ये एक सेंटेंस हो गया। I have to teach you, मुझे तुमको पढ़ाना है। दो सेंटेंसेस हो गए। अब ये दो अलग-अलग सेंटेंसेस हैं, मैं यहां हूं, मुझे तुमको पढ़ाना है। मान लीजिए मैंने यहां पर कोई एक कंजंक्शन रखा और दो से इन्हें एक कर दिया, एक सेंटेंस बना दिया। क्या लिखा? I am here because I have to teach you. तो अब यहां पर कितने सेंटेंस हो गए? अब यहां पर एक सेंटेंस है, लेकिन जो पार्ट पहले अपने आप में एक सेंटेंस था वो पार्ट अब क्या कहलाएगा? वो पार्ट अब क्लॉज कहलाएगा। ठीक है, तो किसी बड़े सेंटेंस के अंदर जो छोटा सेंटेंस है वो क्लॉज होता है। ठीक, तो ये आपको याद रखना है। क्लॉज के बारे में भी अभी आप आगे पढ़ेंगे, ये सिर्फ एक बेसिक इंट्रोडक्शन है। ठीक है, केवल समझाया जा रहा है शुरू में कि ये ये होता है जिस पर हमें फोकस करना है, फिर इनकी थरो स्टडी आपको आगे करनी ही करनी है। ठीक है, अब यहां तक हम पहुंचे तो फ्रेज क्लॉज हमारा क्लियर हो गया। वापस हम यहां आते हैं, वर्ड्स को लेकर के जब आप पढ़ाई करेंगे तो उसके लिए टॉपिक बनेगा पार्ट्स ऑफ स्पीच, जो कि लेंदी टॉपिक है, वो मैं बताऊंगा आगे। फिर लेटर्स को लेकर के जब बात किया जाता है तो लेटर्स में भी कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो आपको जानना पड़ेगा। तो अगर मुझसे कोई पूछता है सर आप कहां से शुरू करेंगे, तो मैं उससे कहता हूं मैं लेटर्स से पढ़ाना शुरू करूंगा। ऑब्वियसली एबीसीडी नहीं पढ़ाऊंगा आपको, लेकिन उससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो एग्जाम में पूछी जा चुकी है पहले कुछ एग्जाम्स में और जो आगे भी पूछी जा सकती है, वो मैं आपको बताऊंगा। और ये सब होगा नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए काफी कुछ मैंने बता दिया है। फिर मैं आपको लास्ट में एक बार और बता दूं कि जो भी लोग हमारे निर्माण बैच, निर्माण बैच UPSSSC PET 2021 का निर्माण बैच में जो भी लोग एडमिशन लेना चाहते हैं वो हमें WhatsApp कर सकते हैं इस नंबर पर Entry PET 2021 लिख करके 8736093317, इस नंबर पर Entry PET 2021 लिख करके आप WhatsApp कर सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए आप इन नंबर्स में से किसी भी नंबर पर फोन कर सकते हैं। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। हाँ, Telegram का लिंक जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है वो सबके लिए फ्री है, तो आप उसको जरूर, अ, क्लिक करके Telegram से हमारे जरूर जुड़ जाइए, Telegram चैनल से। ठीक है, तो आज के लिए इतना काफी है, चलता हूं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।